Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। Agriculture Adda247 पर मैं Dr. Meenakshi Rathi आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज का हमारा टॉपिक है bio remediation, जो कि आपकी biotechnology का टॉपिक है। और वैसे भी आज आप लोगों का प्री का एग्ज़ाम था, होपफुली आप सभी लोगों का एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया होगा। एग्ज़ाम एनालिसिस में भी बहुत अच्छे पॉजिटिव रिस्पॉन्सेज थे स्टूडेंट से, ये जानकर बहुत बहुत खुशी हुई। तो अब बारी है मेंस एग्जाम की, so get, uh, tie up your shoes और से buckle up your shoes and get ready for the mains exam. आप मेंस के लिए बिल्कुल तैयार हो जाइए। चलिए हम शुरुआत करते हैं अपनी क्लास की, लेकिन उससे पहले आप Adda247 की ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप में आपको job alerts, power capsule, daily quiz, agriculture related मिलती है। जब आप इस ऐप को डाउनलोड करेंगे और सेलेक्ट करेंगे agriculture section, you will get the daily quiz related to agriculture which will boost your preparation. Ji, very very good evening Arpit and Samara, and uh, welcome to the session guys. If anyone visiting the channel for the first time, do subscribe Agriculture Adda247 and press the bell icon so that हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अब बात करते हैं किसकी क्लास की करेंगे भाई, और किसकी करेंगे। सो, आज का हमारा टॉपिक है bio remediation, लेकिन उससे पहले सभी लोगों से कहना चाहूँगी आई एम वेरी सॉरी, आज मैं आपसे 10-15 मिनट लेट हूँ क्लास के लिए। Actually my PPT got crashed, तो ये बहुत जल्दी जल्दी मैंने बस कॉपी पेस्ट किया आप लोगों के लिए and I came up, right. So hopefully, uh, you will enjoy the class, right. Uh, आज 3 बजे क्लास नहीं हुई। Uh, maybe Samara the faculty is on leave, है ना, हो सकता है कि फैकल्टी लीव के, uh, लीव पर हो, इसलिए एफएसओ की क्लास नहीं हुई होगी, अदरवाइज रोज़ 3 बजे एफएसओ की क्लास होती है। चलिए शुरू करते हैं bio remediation से। तो bio remediation क्या होता है? Bioremediation is a branch of biotechnology that employs the use of living organisms, जैसे कि माइक्रोब्स या बैक्टीरिया, फंगस, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का हम यूज करते हैं एनवायरनमेंट को क्लीन करने के लिए। टॉक्सिन्स हैं, पॉल्यूटेंट्स हैं, कंटामिनेंट्स हैं, इनको कम करने के लिए या क्लीन करने के लिए अगर हम बायोलॉजिकल एजेंट्स का यूज़ कर रहे हैं तो उसे bio remediation कहते हैं।
Very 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 good evening Gaurav and welcome to the session. So bio remediation basically क्या है, एनवायरनमेंट को तो हम सब क्लीन करते हैं, है ना, कहीं पर लिटर पड़ा होता है तो हम सब उठाते हैं, लेकिन उठाकर डस्टबिन में डालना is not bio remediation. Bio remediation एक परमानेंट सॉल्यूशन है, चीज़ों को डिग्रेड करना, उन्हें टॉक्सिक लेवल से नॉर्मल लेवल तक लेकर आना, ताकि जो हमारा अंडरग्राउंड वाटर है, हमारा पानी है, बहता हुआ पानी है, नदियां हैं या हमारी सॉइल है, ये कम कंटामिनेट हो, कम इसमें पॉल्यूटेंट्स रहे। इसके लिए हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स का यूज़ करें इनको साफ करने के लिए, तो इसको bio remediation कहते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। bio remediation के दो प्रोसेस हो सकते हैं, in situ process and ex situ process. ठीक है, इन सीटू प्रोसेस कौन से होते हैं, जो विद इन that जो भी आपका पॉल्यूशन हुआ है वहीं पर आप उसको क्लीन करने की कोशिश कर रहे हैं ना, उसके नेचुरल हैबिटेट में उसको क्लीन करने की कोशिश कर रहे हैं, उसे इन सीटू bio remediation कहते हैं। वहीं अगर आप उसको वहां से निकाल कर ला रहे हैं, किसी ट्रीटमेंट प्लांट में ला रहे हैं, किसी मशीन्स का यूज़ कर रहे हैं विद माइक्रोब्स, जैसे बायोरिएक्टर्स यूज़ कर रहे हैं, है ना, बेसिकली वहां से जहां वो पॉल्यूटेंट है, जहां उसका नेचुरल हैबिटेट है, वहां से उठाकर आप उसको कहीं और रख रहे हैं और फिर उसका bio remediation कर रहे हैं, तो उसे कहते हैं एक्स सीटू, क्योंकि ये अब अपने ओरिजिन प्लेस से, ओरिजिन हैबिटेट से क्या है, बाहर है, तो इसको कहते हैं एक्स सीटू रेमेडिएशन। ठीक है, yes Rishi, we have your FSO class, है ना, फूड सेफ्टी ऑफिसर क्लास होती है तीन बजे, तीन से चार बजे रोज agriculture adda247 पर। ठीक है, so this class are helpful for any state FSO और फसाई सीएफओ। ठीक है, सभी के लिए ये क्लासेस जो है इंपॉर्टेंट है। Food microbiology, food processing, food laws, food science, इन सभी टॉपिक्स के बारे में आप इन क्लासेस में पढ़ते हैं। ठीक है, चलिए, so bioremediation can either be done in situ, which is at the site of the contamination itself. जहां पर कंटामिनेशन हुई है उसी साइट पर आप उसका इलाज कर रहे हैं, ऐसे कहते हैं in situ bioremediation. Ex situ, which is locating away from the site, site से अगर दूर लोकेशन है तो इसे क्या कहते हैं, ex situ bioremediation कहते हैं। Ex situ bioremediation may be necessary if the climate is too cold or sustained microbe activity. ठीक है, ज्यादातर ex situ conservation कहाँ की जाती है, जहाँ एनवायरनमेंट सूटेबल नहीं है। हम bio remediation micro organisms की हेल्प से करते हैं। अब मान लीजिए बहुत ज़्यादा कूल टेम्परेचर है तो वहाँ पर एंजाइम्स की एक्टिविटी, माइक्रोब्स की एक्टिविटी कम हो जाएगी, तो ऐसे में आपको एक्स सीटू bio remediation करना पड़ता है, यानी कि उस कंटामिनेंट को वहाँ से निकालना पड़ता है और किसी और प्लेस पर इसका जो है डिटॉक्सिफिकेशन करना पड़ता है। ठीक है, so this is called bio remediation in situ and ex situ. Generally there are three type of bioremediations. First is biostimulation, second is bioaugmentation and third is intrinsic bioremediation. Biostimulation क्या होता है? Microbes are stimulated to begin the remediation process via chemical or nutrient. ठीक है, वहां पर जहां पर आपका कंटामिनेटेड एरिया है वहां पर ऑलरेडी यहाँ पर क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है। उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की पॉपुलेशन को बढ़ाना, उन्हें उनके मनपसंद खाना खिलाना या कुछ केमिकल डालना जिससे वो एक्टिवेट हो जाते हैं। इन माइक्रोब्स को एक्टिवेट करते हैं और ये माइक्रोब्स अपना काम शुरू कर देते हैं, यानी कि बायो रेमेडिएशन शुरू कर देते हैं। तो आप क्या कर रहे हैं, उन माइक्रोब्स को स्टिमुलस कर रहे हैं। स्टिमुलस मतलब जैसे कोई चीज़ गर्म है और आप उस पर हाथ लगाकर हटा लेते हैं तो क्या है, स्टिमुलस है। अगर कोई पीछे से आपको आवाज़ देता है आप मुड़ कर देखते हैं, ये स्टिमुलस है। यानी कि कोई बाहर का एक्सटर्नल एजेंट आप में अगर कोई एक्शन करवा रहा है तो वो स्टिमुलस होता है, राइट। तो उसी तरीके से हम इन माइक्रोब्स को स्टिमुलस दे रहे हैं, या तो न्यूट्रिएंट की फॉर्म में दे रहे हैं या किसी केमिकल की फॉर्म में दे रहे हैं, जिससे ये एक्टिव हो रहे हैं और अपना काम शुरू कर रहे हैं, डिटॉक्सिफिकेशन का काम शुरू कर रहे हैं। तो इसे कहते हैं बायो स्टिमुलेशन। जी, very very good evening Verma साहब, है ना। और बायो ऑग्यूमेंटेशन क्या होता है? बायो ऑगमेंटेशन होता है for cleaning up the soil contaminants and adding the bacteria to the surface. तो यहाँ पर बैक्टीरिया आप ऐड करते हैं। बायोस्टिमुलेशन में ऑलरेडी बैक्टीरिया प्रेजेंट है, आप उन्हें सिर्फ स्टिमुलस कर रहे हैं, यानी कि उनको एक्टिव बना रहे हैं। बायो ऑग्यूमेंटेशन में क्या हो रहा है, you are adding the bacterial inoculum. आप अपने आप से आर्टिफि-, आर्टिफिशियल नहीं कहेंगे, लैब ग्रोन बैक्टीरिया उसमें ऐड कर रहे हैं, है ना। So this is called as bio augmentation. It is used mainly in the cleaning up of soil contamination. This process adds bacteria to the surface of the affected area. इस प्रोसेस में आप क्या करते हैं, बैक्टीरिया को ऐड करते हैं where they are allowed to grow, जहां पर ये ग्रो होते हैं और इंटॉक्सिफिकेशन शुरू करते हैं, चीज़ों को बायोरेमेडिएट करना शुरू करते हैं। थर्ड होता है intrinsic bio remediation. Intrinsic bio remediation converts toxic material Converts toxic material into inert one. जो टॉक्सिक मटेरियल है उनको इनर्ट में काउंट कर देता है। इनर्ट चीज़ें कौन सी होती हैं? जो किसी के साथ रिएक्ट नहीं करती। रिएक्ट नहीं करती मतलब वो एक्टिव फॉर्म में नहीं आती हैं, ठीक है। तो जो भी टॉक्सिक सब्सटेंस है, टॉक्सिक कंपाउंड है, जो हार्मफुल है, पॉइजनस है, उनको ये इनर्ट में कन्वर्ट कर देता है कि वो किसी के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं, वो एक्टिव नहीं होते हैं, इनएक्टिव स्टेज में पड़े रहते हैं। तो बेसिकली वो किसी को हार्म नहीं पहुंचा पाते हैं। इसे कहते हैं इंट्रिंसिक bio remediation, ठीक है। इसको इंट्रिंसिक bio remediation कहते हैं, ठीक है। आ, वैसे तो फॉर्म डेट चली गई है, Gadri I guess your name is, so RPSC FSO form date चली गई है बच्चा, बट I guess उसमें horticulture were not eligible, only the agriculture students were eligible. बाकी एक बार आप चेक कर लीजिएगा। अब एक और टर्म आती है, this is called bio venting. Venting यानी कि वेंटिलेशन से रिलेटेड है, है ना, बायो वेंटिंग। सो वेंटिलेशन हम करते हैं ना, रूम के दरवाजे खिड़की खोल देते हैं, अच्छा वेंटिलेशन होगा। स्पेशली जैसे आ, कोई बंदा बीमार होता है तो उसके रूम का प्रॉपर वेंटिलेशन होना चाहिए। कोविड में भी ये गाइडलाइंस थी कि जिस रूम में मरीज रह रहा है उस प्रॉपर रूम का वेंटिलेशन होना चाहिए। तो उससे क्या होता है, इनोक्यूलम कम डेवलप होता है क्योंकि हवा के साथ वो चीज़ें फ्रेश हो रही हैं, है ना। सो बायोवेंटिंग भी कुछ ऐसा ही है। बायोवेंटिंग में आप क्या करते हैं, जो भी आपकी चीज़ें डिग्रेड हो रही हैं वहाँ पर माइक्रो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑलरेडी काम कर रहे हैं, हम वहाँ पर अगर एक्स्ट्रा ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाते हैं या एक्स्ट्रा एयर प्रोवाइड करते हैं, यानी कि वेंटिलेशन अच्छा रखते हैं, तो उससे क्या होगा, उससे उनको प्रॉपर ऑक्सीजन मिलेगी और वो फटाफट काम करेंगे, उनकी एक्टिविटी बढ़ जाएगी। इस प्रोसेस को बायोवेंटिंग कहते हैं, ठीक है। Bioventing is a process that increases the oxygen and air flow into the saturated zones of soil. ये अनसैचुरेटेड जोन में किया जाता है। अनसैचुरेटेड जोन मतलब जो सॉइल के छेद होते हैं ना, सॉइल में पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल्स के बीच स्पेसेस होते हैं। अगर स्पेसेस पूरे भरे हुए होते हैं तो उन्हें सैचुरेटेड जोन कहते हैं। अगर स्पेसेस खाली हैं तो वो अनसैचुरेटेड जोन होती है, ठीक है। सो अनसैचुरेटेड जोन में ये क्या करते हैं, एयर फ्लो बढ़ा देते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा, आप वर्मी कंपोस्ट बनते हुए देखा होगा, तो उसमें क्या होता है, टाइम टू टाइम हम उसको उलटते पुलटते रहते हैं। हम ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि जब हम उसको उलटते पुलटते हैं तो चीज़ें मिक्स होती हैं, बीच के जो स्पेसेस हैं, एयर स्पेसेस, वो बढ़ते हैं, जिससे एयर फ्लो अच्छा होता है, ऑक्सीजन टू द माइक्रोब्स या अर्थवॉर्म्स अच्छे से पहुंचता है और वो प्रोसेस कंप्लीट होता है, ठीक है।
It increases the rate of natural in situ degradation. ये natural in situ degradation already जो एनवायरनमेंट में हो रही है उसका प्रोसेस क्या करता है, फास्ट करता है। This is called bioventing. Bioventing is an aerobic bio remediation. Aerobic है क्योंकि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है। The most common form of oxidative bioremediation process where oxygen is provided as an electron acceptor. और ये ऑक्सीजन क्या काम करता है? ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर का काम करता है, तभी तो ऑक्सीडेशन होगा, है ना। जब भी कोई चीज, अ, इलेक्ट्रॉन देती है तो वो क्या होती है, ऑक्सीडाइज होती है। अब वो जो इलेक्ट्रॉन दे रही है उसको कोई लेने वाला भी होना चाहिए। So oxygen atom performs that thing, है ना। ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग मॉलिक्यूल है ताकि ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो सके और वो चीज़ जल्दी डिग्रेड हो सके, तो इसको बायोवेंटिंग कहते हैं। Then biosparging. Biosparging is the process of ground water remediation. Ground water जो धरती के नीचे पानी है उसको क्लीन करने के लिए जो हम टर्म यूज करते हैं वो बायोस्पार्जिंग होता है। अब कहेंगे मैम धरती के नीचे पानी तो साफ ही है, उसमें क्या मिला हुआ है, है ना। चलो भाई बाहर पानी है उसमें तो इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट्स मिले हैं, आ, सोप वाटर मिला हुआ है, सीवेज वाटर मिला हुआ है, लेकिन जो अंडरग्राउंड वाटर है उसमें क्या है? तो जितने भी हम इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स अपने क्रॉप में यूज़ कर रहे हैं वो धीरे-धीरे क्या होते हैं, लीच डाउन होते हैं, आपके ग्राउंड में नीचे जाते हैं और ग्राउंड में नीचे जाके ये जो पेस्टिसाइड्स हैं, इंसेक्टिसाइड्स हैं, आपके ग्राउंड वाटर को पॉल्यूट कर रहे हैं। सो, इस ग्राउंड वाटर को साफ करने के लिए हम किसकी हेल्प लेते हैं, बायोस्पार्जिंग की हेल्प लेते हैं। It is the process of ground water remediation as oxygen and possible nutrient is injected. तो यहाँ पर हम ऑक्सीजन और जो भी उन माइक्रोब्स को खाने पीने के लिए चाहिएगा यानी कि न्यूट्रिशन, ये दोनों चीज़ें हम माइक्रोब्स को प्रोवाइड करते हैं, जिससे माइक्रोब्स की पॉपुलेशन फलती फूलती है, ज़्यादा नंबर में हो जाती है और उसको क्लीनिंग करने का जो प्रोसेस है ग्राउंड वाटर को वो फास्ट हो जाता है। When the oxygen is injected or indigenous bacteria are stimulated to increase the rate of degradation, जो degradation का rate है वो increase हो जाता है in the presence of nutrients and oxygen. However, bioasparging focuses on saturated contaminated zones, especially related to groundwater remediation. तो ये जो बायोस्पार्जिंग होती है वो कहाँ होती है? सैचुरेटेड जोन्स में होती है। सैचुरेटेड जोन्स का मतलब है सॉइल के जितने भी स्पेसेस हैं वो सब पानी से भरे हुए हैं। ग्राउंड वाटर है ऑफ कोर्स, तो नीचे तो ऑफ कोर्स जितना भी स्पेस होगा वो सब वाटर से भरा हुआ होगा, यानी कि सैचुरेटेड जोन होगी, तो वहां पर बायोस्पैरेजिंग की जाती है। फिर कुछ एक्स सी टू मेथड्स हैं। एक्स सी टू मेथड्स यानी कि साइट से दूर जब आप bio remediation करते हैं तो उसे एक्स सी टू bio remediation कहते हैं, जैसे बायोपाइल्स। तो अगर मान लीजिए सरफेस अगर कंटामिनेटेड है सॉइल का, तो हम इसको माइक्रोब्स डालकर कर रहे हैं, बायोस्टिमुलेशन भी कर सकते हैं या फिर हम बायो ऑग्यूमेंटेशन भी कर सकते हैं। लेकिन अगर अंडरग्राउंड सॉइल कंटामिनेटेड है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो हमें बायोपाइल्स करने पड़ेंगे, यानी कि पहले इस मिट्टी को हमें नीचे से खोदना पड़ेगा और इसके पाइल्स बना देते हैं। खोद कर जो मिट्टी निकालेंगे उसके पाइल्स ही बनते हैं। रोड साइड में देख लीजिए, जब भी रोड फॉर्मेशन हो रही होती है या आपने कभी कुआं खोदा हो, गड्ढा खोदा हो, हम क्या करते हैं, सारी मिट्टी खोद खोद के साइड में डालते रहते हैं, हीप बन जाता है, पाइल बन जाता है, है ना। इस पाइल में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इंट्रोड्यूस करते हैं ताकि जो भी हमारे कंटामिनेशन हुई है, जो भी कंटामिनेशन इसमें प्रेजेंट है, उनको इनर्ट में चेंज किया जा सके, उन टॉक्सिन्स को इनर्ट टॉक्सिन्स में चेंज किया जा सके, या फिर ऐसे पॉल्यूटेंट हैं जैसे कि प्लास्टिक्स हैं या कोई और पॉल्यूटेंट है जिसको डिग्रेड किया जा सकता है with the help of micro organism, तो उन्हें डिग्रेड किया जाता है। This is called as biopiles. Biopiles are similar to bioventing. ये बायोवेंटिंग जैसा ही होता है, यानी कि आपको सिर्फ ऑक्सीजन प्रोवाइड करनी है, वहाँ जो रियल माइक्रोज्म जो ऑलरेडी प्रेजेंट है, जो इंडिजिनस है, इंडिजिनस का मतलब है जो वहाँ पर ऑलरेडी रह रहा है, उसकी पॉपुलेशन प्रोलिफरेट होती है और डिग्रेडेशन फास्ट होती है। It is used to reduce the petroleum pollutants by introducing aerobic hydrocarbons to the contaminated soils. अक्सर पेट्रोलियम पॉल्यूटेंट्स इसके द्वारा क्या किए जाते हैं, साफ किए जाते हैं मिट्टी से, ताकि इसमें एरोबिक हाइड्रोकार्बन्स ऐड किया जाता है टू कंटामिनेट द सॉइल। ठीक है। However, the soil is excavated and piled up. Uh, soil को हम क्या करेंगे, खोदेंगे, निकालेंगे और पाइल करेंगे और इसमें एरिएशन सिस्टम अच्छा करेंगे ताकि माइक्रोबियल एक्टिविटी बढ़ सके और इसमें डिग्रेडेशन प्रोसेस फास्ट हो सके। तो इसे कहते हैं बायोपाइल्स। Then windrows. Windrows क्या है? These are the systems which are similar to compost technique. जैसे हम कंपोस्ट टेक्निक करते हैं, where the soil is periodically turned in order to enhance the aeration. हम कंपोस्टिंग में क्या करते हैं, सारी बायोडिग्रेडेबल चीज़ें एक जगह डाल देते हैं और माइक्रोब्स उन्हें कंपोस्ट करते हैं, उन्हें खाद में कन्वर्ट करते हैं। सेम चीज़ आपको विंड्रॉज में करनी है, सॉइल में करनी है। उन्हें हम टाइम टू टाइम अलटते पलटते रहते हैं ताकि बेटर एरिएशन हो सके।
एक और टर्म है land farming. Land farming is a method commonly used for the sludge spills. जो आप सीवेज ट्रीटमेंट करते हैं, है ना, सीवेज ट्रीटमेंट में वाटर का ट्रीटमेंट तो कर लेते हैं, लेकिन जो सॉलिड पार्टिकल है जो नीचे जमता है वो होता है स्लज। उस स्लज को डिग्रेड करने के लिए हम लैंड फार्मिंग या फिर लैंड ट्रीटमेंट का यूज करते हैं। इसमें भी हम क्या करते हैं, साइक्लिकली इनको रोटेट करते रहते हैं। The process above land application and contaminated soils. तो ये आपका जो है कंटामिनेटेड सॉइल्स में यूज़ किया जाता है या स्लज सॉइल में यूज़ किया जाता है। तो इसमें बायोरिएक्टर्स यूज़ होते हैं स्लज डाइजेशन के लिए, है ना। तो ये भी क्या है, जो उनका ओरिजिनल प्लेस है उससे बाहर निकाल कर आप इसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। तो ये क्या हो गया है, ये एक्स सी टू कंजर्वेशन हो गया है, जिसका नाम है land farming. So so far हमने स्लज को कैसे डाइजेस्ट करना है या डिफरेंट डाइजेस्टिंग जो टेक्निक्स हैं वो क्या-क्या हैं, उनसे रिलेटेड जो टर्म्स हैं वो क्या-क्या हैं। तो आपके एग्जाम में बहुत डी-, डिटेल्स में bio remediation कहीं नहीं पूछा जाएगा, आपसे सिर्फ ये, अ, डेफिनेशंस पूछी जा सकती है। बायोवेंटिंग क्या है, bio remediation क्या है, फाइटो रेमेडिएशन क्या है, इस तरीके से आपसे चीज़ें पूछी जा सकती हैं, right. Uh, yes, Gadri, it's unallied, but, uh, somebody are mentioning that, uh, BSc Horticulture and BSc Agriculture both are allowed. Some do not mention, they are just mentioning the BSc Agriculture. That means if you are from BSc Horticulture, है ना, if your degree contains this word BSc Horticulture, that means you cannot apply in this form. ठीक है, आइए अब हेवी मेटल्स पर आते हैं। तो हम सभी जानते हैं हेवी मेटल्स की बहुत सारी कंटामिनेशन पाई जाती है in soils and in water bodies, दोनों जगह पर। ये हेवी मेटल्स क्या होती हैं? हेवी मेटल्स जैसे कि आपका लेड है, कैडमियम है, क्रोमियम है, यूरेनियम है, जिनका मॉलिक्यूलर वेट काफ़ी ज़्यादा होता है। ये हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां करते हैं एंड इसीलिए हमें इन्हें कंज्यूम नहीं करना चाहिए। Heavy metals become present in the environment due to anthropogenic activities और natural factors. जब आप, अ, अ, माइनिंग कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जितना हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, वायर्स हैं, अपना नया फ़ोन लिया, पुराना फेंक दिया, उसका चार्जर फेंक दिया, ये सब जो हम डंप कर रहे हैं, इनसे हैवी मेटल्स निकलते हैं हमारी सॉइल्स में, हमारे वाटर में कंटामिनेशन कर रहे हैं। साथ ही साथ नेचुरल फैक्टर्स भी हो सकते हैं, जैसे कि मिनरल विदरिंग होता है, सॉइल इरोजन होता है या फॉरेस्ट फायर्स होते हैं, जिनके कारण जो हैवी मेटल्स हैं ये हमारी सॉइल में मिलते हैं। तो इन हैवी मेटल्स को आपके जो माइक्रोब्स हैं जनरली वो नहीं डिग्रेड कर पाते हैं, लेकिन क्या कर देते हैं, इन हैवी मेटल्स को हम लेस टॉक्सिक बना सकते हैं। फाइनली पूरा डिग्रेड हम नहीं कर सकते किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, लेकिन इनको लेस टॉक्सिक ज़रूर बनाया जाता है। जैसे कि micro organism can reduce the toxicity of the chromium. ये क्रोमियम 6 से क्रोमियम 3 बना देते हैं, विच इज लेस टॉक्सिक। वो जो क्रोमियम 6 है उससे कहीं ज़्यादा लेस टॉक्सिक होता है। ठीक है, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसमें हमें हेल्प ज़रूर कर सकते हैं। यूरेनियम है, यूरेनियम 4 से यूरेनियम 6 से आप यूरेनियम 4 बना सकते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट से, और ये जो यूरेनियम 4 ऑक्सीडेशन स्टेट है ये क्या है, लेस मोबाइल है, यानी कि ज़्यादा इधर से उधर नहीं घूम सकते ये एटम्स। तो ऑफ कोर्स इनकी जो कंटामिनेशन है वो भी कम होगी, जो इनकी एक्टिविटी है वो भी कम होगी। Microorganisms are reduced, uh, are used in this process because of the reduction rate of these metals is often slow unless catalyzed by the microbial interaction. Generally जो ये आपकी हैवी मेटल्स हैं जो सॉइल में या वाटर में प्रेजेंट होती हैं, इनका रिडक्शन रेट बहुत स्लो होता है। ये खुद भी क्रोमियम 6 से क्रोमियम 3 पर आ सकती है, लेकिन बहुत स्लो आएगी। लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ये प्रोसेस फास्ट हो जाता है और ये जल्दी लेस टॉक्सिक आयंस में या एटम्स में चेंज हो जाते हैं, जो कि हमें फ़ायदा देते हैं, क्योंकि अब ये हमें इतना या हमारे एनवायरनमेंट को इतना नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। Phyto extraction method can also be done to use for the heavy metals. Phyto extraction या फाइटो रेमेडिएशन, ये फाइटो एक्सट्रैक्शन या फाइटो रेमेडिएशन क्या होता है, आप ट्री उगाते हैं उस सॉइल में जो कि हैवीली कंटामिनेटेड है मेटल आयन से, और आप ऐसे ट्रीज उगाते हैं जो हैवी मेटल लविंग ट्रीज होते हैं, यानी कि जनरली वो सॉइल से सारे हैवी मेटल्स उनकी जो रूट्स हैं वो एब्जॉर्ब करके प्लांट को पहुंचा देती हैं और सॉइल में से हैवी मेटल्स गायब हो जाती हैं। इसे फाइटो रेमेडिएशन या फाइटो एक्सट्रैक्शन कहते हैं। ठीक है, नाउ पेस्टिसाइड्स आपके डिकम्पोज किए जाते हैं, जैसे कि बहुत सारे बैक्टीरिया हैं, स्यूडोमोनास है, क्लेबेसिला है, बेसिलस सबटिलिस है, फंगस है जैसे कि ट्राइकोडर्मा है, एस्परजिलस है। ये फंगस, ये बैक्टीरिया, ये सभी यूज़ किए जाते हैं। पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड जितने भी हम एग्रीकल्चर में यूज़ कर रहे हैं उनको डिग्रेड करने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। ये भी उस प्रोसेस को फास्ट करते हैं ताकि ज़्यादा दिनों तक वो केमिकल ना हमारी बॉडी में रहे, ना हमारी सॉइल में रहे, ना प्लांट बॉडी में रहे। तो इसके लिए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इसके लिए काम कर रहे हैं।
प्लास्टिक्स, प्लास्टिक्स का तो आप सभी को पता है, है ना। एक बॉटल बिस्लरी की जिससे आप पानी पीकर फेंक देते हैं और सोचते भी नहीं है, उस बॉटल को डिग्रेड होने में, नेचुरली डिग्रेड होने में चालीस सौ पचास या सॉरी फोर हंड्रेड फिफ्टी, चार सौ पचास साल लगते हैं, यानी कि पाँच सौ ही मान के चलिए, पाँच सौ साल आपके तीन चार पीढ़ियां खत्म हो चुकी होती हैं। एक्चुअली नो, अगर सौ सौ साल भी जियोगे तब भी छः सात पीढ़ियां आ जाएंगी पाँच सौ साल में, है ना। तो छः सात पीढ़ियां जब तक आपकी ख़त्म होती हैं तब तक आपकी वो वाली बॉटल ख़त्म होती है जो आज आप पानी पीकर फेंक रहे हैं। Plastics are very less degradable in the environment, है ना। लेकिन अब हमारे पास ऐसे कुछ अच्छे माइक्रोब्स हमने चुने हैं जो इसकी डिग्रेडेशन को भी फास्ट कर सकते हैं और इस प्रोसेस को हम और भी फास्ट कर सकते हैं using GMO crops, sorry GMO bacteria, genetically modified organism. In bacteria में हम क्या करते हैं, ऐसे जीन्स इंट्रोड्यूस करते हैं जो इस प्लास्टिक की डिग्रेडेशन को फास्ट कर सकता है। Some of the enzyme, uh, your microorganisms are, uh, Pseudomonas. Pseudomonas degrades 20% of the polythene and 8% of plastics in 1 month. ये एक महीने में 8 to 9% तक उसको डिग्रेड कर पाता है। Among the fungal species, Aspergillus glaucus can do the same. 28% polythene या 7.26% प्लास्टिक को वो एक महीने में कन्वर्ट कर सकती है। तो हम प्लास्टिक डिग्रेडेशन को फास्ट कर सकते हैं with the help of micro organism, right. So micro organism का सिलेक्शन कैसे, जो सिक्रीट करते हैं कुछ एंजाइम्स, ये एंजाइम्स आपके प्लास्टिक सरफेस को डिग्रेड करते हैं और उनको जो है इंटरमीडिएट्स बनाते हैं। अब उनके जो इंटरमीडिएट्स हैं जो डिग्रेड हुए हैं वो टीसीए साइकिल में भी जा सकते हैं और माइक्रो ऑर्गेनिज्म इनको खा भी लेते हैं एज अ न्यूट्रिशन। आपका हर डाइजेशन या हर डिग्रेडेशन ऐसे ही होता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म चीज़ को डिग्रेड कर रहे हैं, उससे जो डिग्रेड बन के जो कंपाउंड मिलता है, अक्सर माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खुद कंज्यूम कर रहे होते हैं as a part of their food और न्यूट्रिशन, ठीक है। Then इतनी bio remediation पढ़ ली तो एक छोटा सा क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है, कंपोस्टिंग, जो कि सब करते हैं, देखा है हमने, करते तो सब नहीं है, है ना। जितने भी छिलके हैं, ऑर्गेनिक मैटर है, इसको हम कंपोस्ट में डाल देते हैं, वो इजीली जो है डिग्रेड हो जाते हैं। तो क्या कंपोस्टिंग भी bio remediation का प्रोसेस में इंक्लूड होता है?
जी हाँ, बिल्कुल इंक्लूड होता है, क्योंकि कंपोस्ट में आप क्या करें, जितना भी ऑर्गेनिक वेस्ट है जो बाहर पड़ा हुआ हो सकता था, गंदगी फैला सकता था, बीमारियां फैला सकता था, वो आप खुद से डिकम्पोज कर रहे हैं, घर का खाद भी बना रहे हैं, लैंड को साफ सुथरा भी रख रहे हैं और बीमारियां होने से बचा रहे हैं। तो ये भी बायो रेमेडिएशन में आता है। एक और टर्म होती है माइको रेमेडिएशन। माइको रेमेडिएशन मतलब जब आप फंगस का यूज करते हैं फॉर रेमेडिएशन, है ना, जैसे कि एस्परजिलस का हमने कई जगह यूज देखा है। जब हम फंगस का यूज करते हैं for remediation, this is called myco remediation. तो इसको माइको रेमेडिएशन बोल देते हैं। चलिए अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं। Bio augmentation involves, bio augmentation में क्या होता है? Eliminating the sludge, sludge eliminate होता है। Plant usage for the bioremediation, addition of microbes to the clean up site और बायोवेंटिंग। बायो ऑग्यूमेंटेशन क्या होता है? छह तक। बायो ऑग्यूमेंटेशन क्या होता है? What is bio augmentation? अभी अभी तो बताया मैंने आप लोगों को। बायो ऑग्यूमेंटेशन क्या है? Addition of microbes to clean up the site. आप एडी माइक्रोब्स ऐड करते हैं उस साइट को क्लीन करने के लिए, तो उसे बायो ऑग्यूमेंटेशन कहते हैं, है ना। This cleanup approach includes removal of groundwater or soil from its natural setting to permit for bioremediation. Cleanup approach which includes the removal of groundwater or soil from its natural setting. उसका जो नेचुरल हैबिटेट है, आप वहाँ से ग्राउंड वाटर को या सॉइल को निकाल रहे हैं ताकि उसका बायो रेमेडिएशन किया जा सके। तो इसको हम क्या कहते हैं? एक्स सीटू bio remediation, क्योंकि आप उसके हैबिटेट से उसको बाहर निकाल रहे हैं। So this is ex situ bioremediation. At this stage of waste water treatment, the methanogenic microbes are the most significant. जब आप सीवेज ट्रीटमेंट या वेस्ट वाटर का ट्रीटमेंट करते हैं तो उसमें मेथो मिथेनोजन माइक्रोब्स का यूज सबसे ज़्यादा कब होता है? जब आप स्लज डाइजेस्ट करते हैं, है ना। जब आप स्लज डाइजेस्ट करते हैं, जो सॉलिड पार्ट नीचे बैठा हुआ है उसको डाइजेस्ट करते हैं और मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं। बाकी जो बचा हुआ पार्ट है वो एज अ बायो फर्टिलाइजर आप जो है यूज करते हैं। So this is called sludge digestion. A भाई आप लोग भी आंसर कर सकते हैं, मैंने सब कुछ अभी अभी पढ़ाया है आप लोगों को।
Bioremediation technique includes mixing contaminated water and soil and fertilizer and carbon dioxide in a bioreactor to stimulate biodegradation. तो इसे हम क्या कहेंगे? एक बायोरिएक्टर में आपने सॉइल, फर्टिलाइजर, कार्बन डाइऑक्साइड सब मिला दिया है ताकि बायोडिग्रेडेशन हो सके। तो इसको हम क्या कहेंगे? कंपोस्टिंग कहेंगे, स्लरी फेज बायोरेमेडिएशन कहेंगे, इन सीटू बायोरेमेडिएशन कहेंगे या बायोपाइल ट्रीटमेंट कहेंगे। तो इसको हम क्या कहने वाले हैं? इसको हम कहते हैं स्लरी फेज बायोरेमेडिएशन, ठीक है, क्योंकि इसमें आप स्लरी बनाते हैं, क्योंकि इसमें वाटर ऐड हो रहा है और फिर इसको बायोरेमेडिएशन के लिए छोड़ देते हैं। बायोरेमेडिएशन क्या होता है? Usage of microbe to create new organism, usage of anaerobic bacteria to create new antibiotics, usage of microbes to destroy environment pollutants, या usage of aerobic bacteria to create new vaccines. तो यहाँ पर आंसर क्या होएगा? Usage of microbes to destroy environmental pollutants, which is option C. Pollutants को कम करने के लिए ही हम माइक्रोब्स का जो यूज करते हैं उसे बायोरेमेडिएशन कहते हैं। Anand Chakraborty receives the first US patent for a GM entity. The entity was, so the entity was transgenic, uh, your, uh, Pseudomonas. The Pseudomonas was engineered, that means it was a transgenic, है ना, GMO, genetically modified organism, to degrade the petroleum, ताकि वो पेट्रोलियम को डिग्रेड कर सके। तो जो ऑयल स्पिल्स होते हैं, बड़े-बड़े टैंक ऑयल के जाते हैं इधर से उधर और वो स्पिल हो जाते हैं आपके समुद्र में, जिसकी वजह से क्या होता है, वो समुद्र पर एक लेयर बना लेते हैं ऑयल की, और जो समुद्र के नीचे जो एनिमल्स रह रहे हैं उनको सफोकेशन होती है, उन्हें ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है। तो उस ऑयल को क्लियर किया जाता है यूजिंग माइक्रोब्स। तो वहीं पर ये काम आया था Pseudomonas, which was engineered by Anand Chakrabarti, and he got the, uh, patent for the GM entity. He got the pat-, uh, patent for this work done by him. A process using microorganisms to convert toxic industrial waste to less toxic or non-toxic. Toxic industrial waste को या तो कम टॉक्सिक बनाना या फिर उसे इनर्ट बना देना, नॉन टॉक्सिक बना देना। ये किस में होता है? प्रेसिपिटेशन में होता है, कंप्लीमेंट फिक्सेशन में होता है, बायो कन्वर्जन में होता है या bio remediation में होता है। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा? अगेन bio remediation. अगर हम सही से बात करें तो इसका आंसर होगा इंट्रिंसिक बायो रेमेडिएशन, ठीक है, intrinsic bio remediation will be the right answer, which is option D.
Dash bacterium can withstand the uh, dosage of radiation which are several times higher than what human cells can tolerate. ऐसी स्पीशी जो ह्यूमन सेल जिस यूवी रेडिएशन डोसेज को झेल सकते हैं या उससे ज़्यादा झेल सकती है, वो स्पीशी कौन सी है आपके बैक्टीरिया की? That bacterial species is Deinococcus radiodurans. ये रेडियो एक्टिव को अपने अंदर समा सकता है हमसे, हमारे सेल से ज़्यादा। तो ये क्या है? Deinococcus radiodurans. The bioremediation process involves the usage of plant to degrade the pollutants. Pollutants कम करने के लिए अगर आप प्लांट्स का यूज कर रहे हैं तो इसे क्या कहते हैं? कंपोस्टिंग कहते हैं, बायोपाइल कहते हैं, फाइटो रेमेडिएशन कहते हैं या लैंड फार्मिंग कहते हैं। जिसे अक्सर कहा जाता है ना, अगर आपकी कोई इंडस्ट्री है तो उसके पास आसपास एरिया रखी है खाली जिसमें आप बहुत सारी प्लांटेशन करें, तो अक्सर आप देखेंगे जो भी इंडस्ट्री फुल नॉर्म्स फॉलो करती है वो अपने आसपास फ्री स्पेसेस रखती है जिनमें वो प्लांटेशन करती हैं, ताकि जो वो जितना पॉल्यूशन वो फैला रहे हैं वो प्लांट्स उतना ही ऑक्सीजन हमारे एनवायरनमेंट में बढ़ा रहे हैं या उन पॉल्यूटेंट्स को कम कर रहे हैं। तो ये क्या होता है? फाइटो रेमेडिएशन। अगर आप प्लांट की हेल्प से एनवायरनमेंट को क्लीन करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसे फाइटो रेमेडिएशन कहते हैं। This is not an indigenous microbe used for the bioremediation. ये कोई इंडिया का बैक्टीरिया नहीं है, बट bio remediation में यूज होता है। सॉरी, uh, नॉट इंडिया का नहीं है। इंडिजीनियस मीन्स वो ऑलरेडी जो आपके bio remediation के लिए सैंपल uh, है उसमें प्रेजेंट नहीं होता है अंदर, है ना। तो it is not indigenous to that sample, माफ कीजिएगा, है ना। So that will be B. Piscirickettsia salmonellae. Generally ये उस सैंपल में ऑलरेडी प्रेजेंस नहीं होता है, ठीक है। तो ये क्या है? ये आपका आंसर होगा B. That's all from this class. तो आज की हमारी क्लास यहीं पर समाप्त होती है, जो कि मैंने बहुत फास्ट फास्ट दोबारा बनाई थी। I just completed it, saved it and I don't know where it went. Sometime it happens, right? Um, hello Divya and Dia, sorry. Hello Dia, how are you? So uh, if you want to ask anything, you can.
राइट। सो FCI का आपका जो कोर्स है, जब आप मेंस की अब तैयारी करना आई थिंक शुरू कर ही लीजिए साथ साथ, right. This course is on 80% off today. आज आपका जो FCI category 2 का कोर्स है 80% ऑफ पर है आज के दिन, यानी कि आपको जो पे करनी है फीस वो पे करनी है 1999, ठीक है। दो हज़ार रुपये आपकी जो है FCI manager के कोर्स की फीस है। सो ऑफ कोर्स आपका प्री का एग्ज़ाम अच्छा गया होगा, यही हमारी आशा है, और अब आप मेंस की तैयारी करेंगे। So you can join us for the mains, right. तब तक मैं क्वेश्चन रीड कर लेती हूँ। Uh, नहीं Arindam, this are not included in FCI AG 3, है ना। Biotechnology सिर्फ FCI manager का पार्ट है, FCI AG 3 का पार्ट नहीं है। Uh, yes Chandan, you can join the Telegram group, everyone, है ना, you can join the Telegram group agriculture Adda247। इसमें आपको सारी क्लास अपडेट्स मिलती रहेंगी, जो भी कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आएगी वो भी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। So you can join this Telegram group, okay. तो आप इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। So that's all from my side. If you like the class, put a like button, uh, give a thumbs up and share it with your friends. अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। If you want to enroll in the courses, कैसे एनरोल करना है मैं यहाँ से आपको शो करती हूँ। आप एप्लीकेशन के द्वारा भी एनरोल कर सकते हैं, साथ ही साथ वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। करना क्या है, बस गूगल खोलना है, टाइप करना है Adda247 और इस तरीके से आपकी साइट खुलेगी। इस साइट पर यहाँ ऑल कोर्सेज में जाइए, FCI सेलेक्ट कीजिए, FCI manager सेलेक्ट कीजिए। ये आपके सारे लाइव कोर्सेज आ गए हैं। इन सभी लाइव कोर्सेज पर 80% ऑफ है विद कोड Y448A। चार प्लस चार आठ होते हैं, ए फॉर एग्रीकल्चर, सब पर 80% ऑफ है। साथ ही साथ एग्रीकल्चर महापैक पर डबल वैलिडिटी है, मतलब 80% ऑफ के बाद भी जो फीस बनती है, पहले आपको उसमें एक साल के लिए क्लासेस मिलती, आज के दिन आपको इसमें दो साल के लिए क्लासेस मिल रही है। So it has double validity plus 80% off. Enroll कैसे करना है, एनरोल करने का तरीका बिल्कुल सेम है, अभी बताती हूँ। और नीचे आपकी जो है ये टेस्ट सीरीज है। So if you want to practice the mock test you can purchase the test series also. आप और नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर अपने रिलेटेड बुक्स भी मिलेंगी for numerical ability, aptitude, language, general science. So आप इन बुक्स को हार्ड कॉपीज भी परचेज कर सकते हैं which will be delivered to your home. ठीक है, सबका तरीका एकदम सेम रहेगा, जस्ट आपको क्या करना है, उस बैच को क्लिक करना है। क्लिक करके यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है, you can read this description और फिर बाय नाउ पर क्लिक करें। बाय नाउ पर क्लिक करके यहाँ पर डालें अपना coupon code to get the off Y four four eight A. जैसे ही Y four four eight A apply किया, यहाँ पर 80% रिड्यूस हो गया और आपकी पेबल फीस कितनी होती है, 1999। वैसे ही आप टेस्ट सीरीज में या फिर बुक्स में एनरोल कर सकते हैं। करना क्या है, बस नीचे जाना है, हमें यहाँ पर टेक्निकल को सेलेक्ट करना है, बाय नाउ पर क्लिक करना है और यहाँ पर कूपन कोड थोड़ा सा चेंज हो जाता है। Y four four eight A की जगह लगता है Y four four eight S, S replace कर देता है ए को, ठीक है। तो यहाँ पर आपने कूपन कोड लगाना है Y four four eight S and apply कर देना है। तो 414 में आपकी टेस्ट सीरीज है जिसमें टोटल 120 प्लस टेस्ट है, which are like, uh, very much. आप 2 महीने के लिए लगातार रोज एक टेस्ट, uh, प्रिपेयर कर सकते हैं using this test series. Thank you from my side and, uh, signing off right now. मिलते हैं मंडे को आप सभी की रेगुलर क्लासेस में। आपकी रेगुलर क्लासेस का टाइम हमेशा यही रहेगा, 5 PM to 6 PM right now. Okay, only on Agriculture Adda247, and do subscribe Agriculture Adda247. Goodbye and take care.